नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। छह राज्यों की सात विधान सीटों पर हुए उपचुनाव में चार तीन से बाजी छूटी है, यानी कि चार विपक्ष के पाले में और तीन bjp को। सबसे अधिक जो चर्चा हो रही है वो Uttar Pradesh के घोसी उपचुनाव की चर्चा हो रही है, क्योंकि Uttar Pradesh में योगी आदित्यनाथ सीएम है, एक ही सीट पे उपचुनाव हो रहा था। bjp सिर्फ हारी नहीं है बल्कि बुरी तरीके से हारी है, क्योंकि समाजवादी पार्टी के Sudhakar Singh ने bjp के कैंडिडेट Dara Singh Chauhan को 43,000 मतों से हराया है। अब इसके बाद सवाल उठ रहे हैं कि bjp इतनी बुरी तरीके से कैसे हारी। एक दर्जन से ज़्यादा मंत्री, पूरा संगठन, विधायक सब लगे हुए थे। op rajbhar, संजय निषाद दो क्षेत्रीय दलों का प्रतिनिधित्व करते हैं, दोनों लगे हुए थे। इसके बावजूद bjp चुनाव हार गई। तो सवाल उठेंगे कि आखिरकार bjp क्यों हारी। बात आ रही है कि इसमें cm yogi ने रुचि नहीं दिखाई, ठीक उसी तरीके से जैसे कि 2018 के गोरखपुर लोकसभा उपचुनाव में जब उपेंद्र शुक्ला को cm yogi को विश्वास में लिए बिना टिकट दे दिया गया था तो गोरखपुर चुनाव bjp हार गई थी। प्रवीण निषाद इसी संजय निषाद के बेटे चुनाव जीते थे, सपा के कैंडिडेट थे, बसपा ने समर्थन दे दिया था। और वही कहानी फिर से दोहराई गई है, क्योंकि op rajbhar और Dara Singh Chauhan दोनों हेलीकॉप्टर से लखनऊ उतरे थे, दिल्ली गए, दिल्ली में बात हुई और bjp में शामिल हो गए Dara Singh Chauhan. cm yogi जब Dara Singh Chauhan पार्टी छोड़ करके 2022 के विधानसभा चुनाव से पहले स्वामी प्रसाद मौर्य और सैनी के साथ गए थे, तभी से उनसे खफा थे। समाजवादी पार्टी में शामिल हुए, सपा ने उनको टिकट दिया, वो चुनाव जीत गए, विधायक बन गए। लेकिन उन्हें लगा कि सत्ता की मलाई तो मिली नहीं, लिहाजा बा ऊपर केंद्रीय नेतृत्व से बात करके फिर से वो bjp में शामिल हो गए कि यहाँ तो उपचुनाव जीत ही जाऊंगा और फिर मंत्री बन जाऊंगा। लेकिन ऐसा हो न सका क्योंकि योगी को विश्वास में नहीं लिया गया। सोर्सेज के हवाले से ऐसी खबरें आ रही है। ठीक इसी तरीके से op rajbhar को जब एनडीए में शामिल किया गया तब भी नहीं लिया गया। इसीलिए इन दोनों के बारे में कहा जाता है कि ये हेलीकॉप्टर से उतरे थे और योगी ने निपटा दिया। निपटा दिया या नहीं निपटाया, इसके बारे में दावे के साथ कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन ऐसी खबरें सोशल मीडिया पर चल रही है। आपने गौर किया होगा कि समाजवादी पार्टी के प्रमुख akhilesh yadav बार बार op rajbhar से बाहर भी और सदन के अंदर भी पूछते हैं, shivpalyadav भी पूछते हैं कि op rajbhar का शपथ कब होगा। अब वो शपथ भी लटक गया क्योंकि op rajbhar घोसी में बढ़ चढ़ करके दावे कर रहे थे, समाजवादी पार्टी का तंबू उखाड़ने की बात कर रहे थे और हारे नहीं है, बुरी तरीके से हारे हैं।
ठीक इसी तरीके से दारा चौहान तो पूरी तरीके से निपट ही गए, अब तो चार साल इंतजार करना होगा। दारा सिंह चौहान कांग्रेस, बसपा, भाजपा, सपा, भाजपा ऐसे करते रहे हैं, इसलिए उनकी इमेज जो है वहाँ पे बहुत ख़राब थी कि आपने पाला बदल किया सिर्फ कुर्सी के लिए, लिहाजा लोगों ने उनको भी निपटा दिया। तो इस तरीके से माना जा रहा है कि cm yogi का रुचि न लेना, वहाँ पर चुनाव के अंतिम दौर में उतरना, akhilesh जो उपचुनाव में नहीं जाते थे उन्होंने वहाँ पे जनसभा की, रामगोपाल यादव तक उतरे, shivpalyadav ने वहाँ पे डेरा डाला, इस सब का असर हुआ है। और जो कारण है उसमें मायावती का कैंडिडेट न उतारना। कहते हैं कि मायावती भी दारा सिंह चौहान से नाराज़ हैं, क्योंकि दारा सिंह चौहान बसपा की राजनीति कर चुके हैं और वो जो है सत्ता की राजनीति करते हैं, op rajbhar भी सत्ता की राजनीति कर रहे हैं। तो मायावती ने अपना कैंडिडेट नहीं दिया। यदि मायावती ने वहाँ पे कैंडिडेट उतारती तो दारा सिंह चौहान के लिए राह आसान हो जाती। ठीक इसी तरीके से मुख्तार अंसारी पर जिस तरीके से योगी सरकार ने शिकंजा कसा है, मऊ उनका कर्म क्षेत्र है, वहीं से वो विधायक रहे, अब उनका बेटा विधायक है, ये मऊ में ही सीट आती है, लिहाजा इसका भी असर हुआ। घोसी से बसपा का सांसद है, ऐसा कैसे हो सकता है कि बसपा का वहाँ पे वोट बैंक ना हो? तो ये वो कारण गिनाए जा रहे हैं जिसकी वजह से ये चुनाव हारे हैं इतनी बुरी तरह से। और इसमें सबसे बड़ा जो कारण है वो सरकार यानी कि योगी की की तरफ से है कि उन्होंने रुचि आखिरकार क्यों नहीं ली। क्या उनके बिना मन के इन दोनों को पार्टी में शामिल कर लिया गया था और सीधे दिल्ली से लखनऊ भेज दिया गया था, इसलिए ऐसा हुआ है। अब तो bjp मंथन करेगी तब पता चलेगा, लेकिन फिलहाल तो योगी मजबूत स्थिति में है। डिप्टी चीफ मिनिस्टर चुनाव प्रचार करते रह गए, बहुत सारे मंत्री चुनाव प्रचार करते रह गए, प्रदेश अध्यक्ष करते रह गए और तैंतीस तैंतालीस हज़ार से bjp हार गई। इससे बड़ी हार और क्या हो सकती है। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.